दोस्तों नमस्कार, आज है 26 अप्रैल 2020 और आज आपका learning by AP sir YouTube channel में स्वागत है। इसी के बाद हम देखते हैं इम्पोर्टेंट करेंट अफेयर्स, लेकिन उसके पहले आपसे केवल एक निवेदन है कि आप पूरा वीडियो देखिए और इसे अधिक से अधिक लोगों तक शेयर ज़रूर कीजिए कुछ समय निकाल के, ताकि अधिक से अधिक लोगों को बेनिफिट हो सके। तो सबसे पहले अगर आज हम करेंट अफेयर्स की बात करें तो सबसे पहले जो न्यूज़ थी ये अम्बुबाची मेला को लेकर थी। तो अम्बुबाची मेला के आयोजन को कैंसिल कर दिया गया है और यह अब आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो गया, हर साल ये मनाया जाता था। तो ये अम्बुबाची मेला अभी आयोजित किया जाता, लेकिन सबको पता है कोविड नाइन्टीन महामारी वैश्विक स्तर पे महामारी का रूप ले लिया है, जिसके चलते न केवल राष्ट्रीय स्तर पे बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो भी खेल से संबंधित या अंतर्राष्ट्रीय जो भी आयोजन हो रहे थे उन सबको स्थगित कर दिया जा रहा अथवा कैंसिल कर दिया जा रहा। तो ये प्रत्येक साल असम में आयोजित किया जाता है। तो असम राज्य में, भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में एक राज्य है असम, तो असम राज्य में आयोजित किया जाता है अम्बुबाची मेला, तो उसी को स्थगित कर दिया गया है। तो ये असम के एक असम में इसका आयोजन होता है और ये देवी कामाख्या मंदिर, देवी कामाख्या मंदिर में इसका आयोजन किया जाता है। लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि देवी कामाख्या मंदिर में कोई भी मूर्ति स्थापित नहीं की गई है, वहाँ पर कोई मूर्ति स्थापित नहीं है, बल्कि देवी को योनि लाइक स्टोन, योनि लाइक स्टोन का मतलब हुआ पत्थर में योनि की भांति उसको पूजा अर्चना की जाती है देवी को, तो इसमें अलग से कोई देवी की मूर्ति नहीं लगाई गई है। तो असम राज्य एक ऐसा है जो स्टो स्टेरियोटाइप में सबसे कम प्रभावित होता है, यानी रूढ़िवादिता जो होती है उससे कम ये प्रभावित है। इस त्यौहार को पूर्व का महाकुंभ के नाम से भी जाना जाता है और देवी जो कामाख्या देवी है इसी को एक अन्य नाम सिद्धा कुब्जिका के नाम से भी जाना जाता है। तो ये भी पूछा जा सकता कि कामाख्या देवी को अन्य किस नाम से जाना जाता, इनको सिद्धा कुब्जिका के नाम से भी जाना जाता है। अब यहाँ पर प्रथा क्या प्रचलित है, तो जो कामाख्या देवी होती है तो ये आयोजन जब किया जाता तो ये माना जाता है तीन दिन यानी कपाट अपने आप इसमें क्या हो जाते हैं, इस मंदिर में बंद हो जाते, जिस और ये प्रतीक होता है कि जो कामाख्या देवी है वो मेस्ट्रुएशन, मेंस्ट्रुएशन साइकिल यानी मासिक ऋतु स्राव जो मासिक धर्म चक्र होता है उससे गुजर रही हैं। तो तीन दिन के लिए कपट कपाट जो आपका कामाख्या देवी मंदिर के हैं स्वतः बंद हो जाते हैं, ताकि उनकी जो एक पवित्रता है उसको भंग न किया जा सके। तो इसीलिए जो यहाँ पर एक जो गर्ल्स होती हैं असम में, गर्ल्स असम की, तो उनमें एक नारी नारीत्व की प्राप्ति पर, वुमेनहुड की प्राप्ति पर, अटेनमेंट ऑफ वुमेन वुमेनहुड, नारीत्व की प्राप्ति पर, यानी एक छोटी शादी का एक रिचुअल्स या संस्कार किया जाता है, उसी को छोटी शादी के नाम से भी जाना जाता और यहाँ की भाषा में इसी को तुलोनी बिया के नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता, तुलोनी बिया कहाँ होता है? ये होता है असम में। और इसमें क्या किया जाता? तो कोई भी गर्ल्स जो माँ बनने की, यानी उनकी छोटी शादी आप ऐसे कर सकते हो, जब वो पवर्टी यौनारंभ की एज में पहुंच जाती है, उसमें मासिक स्राव या ऋतुस्राव होना शुरू हो जाता है, यानी इसको नारित्व की प्राप्ति कहा जाता। तो नारित्व की प्राप्ति की स्थिति में उसकी यानी छोटी शादी की जाती है, उसी को क्या कहा जाता? तुलोनी बिया के नाम से जाना जाता है, तुलोनी बिया के नाम से जाना जाता। तो कुल मिलाकर के ये कि इसमें जो कामाख्या देवी में अम्बुबाची का आयोजन किया जाता त्यौहार का, ये जो गर्ल्स होती हैं, महिलाएं होती हैं, उनमें जो हर महीने मासिक धर्म चक्र या ऋतुस्राव होता है, तो ऋतुस्राव के समय आज भी अवेयरनेस या जागरूकता की कमी है, जिसकी वजह से हाइजीन या स्वच्छता का ख्याल नहीं रखा जाता। तो इसी संबंध में एक अम्बुबाची मेला ये ऋतु स्राव के संबंध में जागरूकता फैलाने के लिए भी अम्बुबाची मेले का आयोजन किया जाता है। और जो ये मंदिर है कामाख्या देवी का, ये असम के नीलाचल, असम के नीलाचल हिल पर स्थित है, जो कि गुवाहाटी असम में स्थित है, असम में स्थित है। और यह इक्यावन जो इक्यावन शक्तिपीठ हैं, उन शक्तिपीठों में से एक है, यानी इक्यावन भारत, पूरे भारत में देखोगे तो इक्यावन शक्तिपीठों को स्थापित किया गया, उनमें उन्हीं में से एक शक्तिपीठ आपका ये अम्बुबाची मंदिर या कामाख्या देवी मंदिर भी है। प्रत्येक शक्तिपीठी जो है वो प्रत्येक शक्तिपीठी भगवान शिव की सांगनी सती का प्रतिनिधित्व करता है, यानी भगवान शिव की जो संगनी थी उसी को सती कहा जाता था, तो सती का प्रतिनिधित्व करता है। इन्हीं में से एक शक्तिपीठ आपकी कामाख्या देवी भी है। आगे आते हैं, अगला काफ़ी चर्चा में था तो आपको क्लियर हो गया होगा। अगला न्यूज़ देखते हैं तो विश्व मलेरिया दिवस।
तो विश्व मलेरिया दिवस, इसी को वर्ल्ड मलेरिया डे के नाम से जाना जाता है। तो ये डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, किसके द्वारा? डब्ल्यू एच ओ के द्वारा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, पीछे काफ़ी इसके बारे में बता चुके, कब स्थापना हुआ, इसका मुख्यालय कहाँ आपका बता चुके हैं, जिनेवा में इसका मुख्यालय है। तो ये 7 अप्रैल 1948 को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना की गई थी, इसीलिए प्रत्येक वर्ष 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता। अब आप लोग पीछे डिस्कस कर चुके हैं, 7 अप्रैल अभी बीता है, तो बताइए इस बार की 7 अप्रैल की जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा स्वस्थ, विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया, उसकी थीम क्या थी, इसको कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा प्रत्येक वर्ष 25 अप्रैल को किस रूप में मनाया जाता है? तो 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता। तो इसके पहले जितने दिवस मनाए गए सारे आपको बता चुके हैं। इसके पहले 24 अप्रैल हुआ तो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता। 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक दिवस या इंटरनेशनल डे ऑफ बुक या इसी को विश्व पुस्तक तथा कॉपीराइट दिवस के नाम से भी जाना जाता है। और 22 अप्रैल को बताए थे वर्ल्ड अर्थ डे, विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जाता। तो जितने भी दिवस इस बार हुए हैं सारे आपको बताते चले आए हैं। अब यह सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वर्ल्ड मलेरिया डे मनाया जाता, तो 2020 की थीम क्या है? तो 2020 की थीम है zero malaria starts with me, zero malaria start with me, zero malaria starts with me, ये 2020 की थीम रखी गई है, रखी गई है। अब मलेरिया जान लेते हैं, मलेरिया फैलता किससे है? तो मलेरिया एक पैरासाइट या परजीवी से फैलता है, उसी को क्या कहा जाता, यानी फीमेल एनाफिलीज नामक एक मॉस्किटो मच्छर होता है जो प्लाज्मोडियम कुल का होता है। तो ये दोनों में से जो भी ऑप्शन दे दिया जाए, प्लाज्मोडियम या मादा एनाफिलीज मच्छर, दोनों ऑप्शन सही होगा। तो ध्यान रखिएगा, मलेरिया परजीवी से एक फैलता है, पैरासाइट से फैलता है। इसी पैरासाइट को मादा एनाफिलीज मच्छर या इसी को फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो कहा जाता है, जो कि प्लाज्मोडियम से कुल से संबंधित है। तो प्लाज्मोडियम कुल से संबंधित है। इसकी शुरुआत भारत में देखा जाए तो भारत ने भी संकल्प रखा है कि 2030 तक वो मलेरिया का पूरी तरीके से उन्मूलन कर देगा। आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में जाओगे, सतत विकास लक्ष्य में, तो वहाँ पर भी ये बात की गई कि पूरे विश्व से 2030 तक मलेरिया का पूरी तरीके से उन्मूलन कर दिया जाएगा। इसके अलावा भारत ने जो मलेरिया राष्ट्रीय कार्यक्रम शुरू किया, उसके अंतर्गत भी वह लक्ष्य रखा है कि 2027 तक, कब तक? 2027 तक ही मलेरिया का उन्मूलन कर दिया जाए। लेकिन 2030 तक मलेरिया का पूर्ण उन्मूलन, पूरी तरीके से उन्मूलन करने के लिए भारत दृढ़ संकल्प है।
और यह 2015 में कमिट एक आपका समिट हुई थी, उसमें भारत ने इसके लिए एक कार्यक्रम भी शुरू किया था। तो 2015 में East Asia summit, East Asia summit हुई थी और ईस्ट एशिया समिट की शुरुआत 2005 से हुई है। कब से हुई है? ईस्ट एशिया समिट की शुरुआत 2005 से हुई है। तो इसी में भारत ने शिरकत की थी और भारत ने कहा था कि 2030 तक वह मलेरिया का पूर्ण उन्मूलन कर देगा। इसके लिए कार्यक्रम भी भारत ने लॉन्च किया 2015 से कि five year national strategic plan for malaria elimination, यानी five year national strategic plan for malaria elimination नामक कार्यक्रम भी 2015 में भारत ने लॉन्च किया है। अगला देख लेते हैं कभी अंकटाड की United Nations Conference on Trade and Development, यानी जो अंकटाड एक आ, संयुक्त राष्ट्र संघ की एक एजेंसी है, उसी के द्वारा कई रिपोर्ट जारी की जाती है। उन्हीं में से एक रिपोर्ट जारी की गई। इसी रिपोर्ट को ट्रेड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट के नाम से जाना जाता, व्यापार और विकास रिपोर्ट के नाम से जाना जाता। इस रिपोर्ट में कुछ हाईलाइट बातें की गई हैं, उन बातों को हम जान लेते। तो पहला क्वेश्चन एग्जाम के लिए I S P से यही है कि आपका पूछ लेगा वर्ल्ड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट किसके, sorry trade and development report किसके द्वारा रिलीज की जाती है, जारी की जाती। तब आंसर क्या हो जाएगा? अंकटाड हो जाएगा। अंकटाड के द्वारा ट्रेड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट जारी की जाती है। इसमें क्या बताया गया? कोविड नाइन्टीन महामारी को भी इसमें आइडेंटिफाई या उल्लेखित किया गया और कहा गया विकासशील देश जो हैं, डेवलपिंग कंट्री हैं, इनको पब्लिक एक्सटर्नल जो डेप्ट है, पब्लिक एक्सटर्नल डेप्ट यानी विकासशील देशों के द्वारा जो बाहर से, देश के बाहर से ऋण लिया गया है, उसमें क्या कहा गया, वो कितना ज़्यादा हो सकता है, यानी कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से। तो कहा गया 2020-21 में क्रमशः 2.4 से लेकर 3.6 ट्रिलियन यूएस डॉलर, ये सभी अगर विकासशील देशों को मिला दिया जाए तो इतना और ज़्यादा इनके ऊपर बोझ आ सकता, बर्डन आ सकता है पब्लिक एक्सटर्नल डेप्ट का, कर्ज का। और कहा गया कि जो विकासशील अर्थव्यवस्थाएं हैं ये डेप्ट स्पाइरल, डेप्ट स्पाइरल में है। डेप्ट स्पाइरल का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर एफडीआई जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो आपका, या उसके अंतर्गत जो पैसा आता है, इनफ्लो होता, वो इनफ्लो तो कम हो रहा है, लेकिन भारत से यहाँ से आउटफ्लो यानी एफडीआई के रूप में या एफपीआई के फॉर्म, फॉर्म में या रूप में जो पैसा जा रहा वो आपका आ जा रहा वो ज़्यादा, यानी आएगा कम जाएगा ज़्यादा, यानी जो आपका यहाँ इन्वेस्टमेंट किए थे वो पैसा अपना निकालेंगे, जिससे कि यहाँ ये भारत क्या हो, यानी विकासशील भारत जैसे देशों को शामिल करते हुए विकासशील अर्थव्यवस्थाएं डेप्ट स्पाइरल के रूप में सर्पिलाकार रूप ए स्पाइरल ए ऐसे होता, तो इस चंगुल इस आकार में यानी विकासशील अर्थव्यवस्थाएँ फंस सकती हैं, फंस सकती हैं, तो इसी को डेप्ट स्पाइरल कहा गया। फिर तीसरा पॉइंट कहा गया जो वित्तीय अव्यवस्था या फाइनेंशियल टर्मोइल की अवस्था हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि विकासशील देशों में एक चीज़ समझिएगा, मुद्रा का अवमूल्यन, मुद्रा का अवमूल्यन का मतलब हुआ जब आप पैसे का आ, विदेशी मुद्रा की तुलना में मूल्य कम करते हो तो उसी को यानी क्या कहा जाता, मुद्रा अवमूल्यन कहा जाता है, यानी इसी को रुपये का कमज़ोर होना भी कहा जाता है। तो रुपया और कमज़ोर होगा जिससे इनका जो आयात और निर्यात होता है वो भी प्रभावित होगा। तो ये बात इसमें भी कही गई है। अब अंक तो अंकटाड ने क्या कहा? कहा कि इसके लिए तीन क्षेत्रों पर ध्यान देने की क्या है, यानी विकासशील देशों को जरूरत है। अगर ये तीन क्षेत्रों पर ध्यान दे दिए तो ये ऐसी स्थिति से यानी अपने आप को बचाव कर सकते हैं। पहला क्षेत्र बताया automatic temporary stand still, automatic temporary stand still यानी ऑटोमेटिक टेम्पोररी स्टैंड स्टिल को ये क्या किया जाए, यानी स्टैंड स्टिल का मतलब हुआ जैसी स्थिति है वैसी स्थिति में टेम्पोररी माने अस्थायी यानी कुछ समय के लिए ऑटोमेटिक क्रियाएं की जानी चाहिए, ऑटोमेटिक क्रियाएं की जानी चाहिए। यानी अब समस्या क्या है, कोविड नाइन्टीन महामारी वैश्विक स्तर पर व्याप्त है, तो इससे क्या किया जा सकता है, इसके प्रभाव को कम ही किया जा सकता है, ना कि इसको यानी बदला जा सकता। तो जो स्टैंड स्टिल है, स्टैंड स्टिल वस्तु स्थिति की स्थिति में अस्थायी रूप से ऑटोमेटिक रूट यानी रूप में या यानी अन्य जो औद्योगिक गतिविधियां हैं उसको बूस्ट किया जाना चाहिए। इसके लिए क्या किया जाना चाहिए, तो इसमें कहा गया कि डेप्ट रिलीफ और रिस्ट्रक्चर प्रोग्राम चलाए जाएं। डेप्ट रिलीफ का मतलब हुआ जो जैसे किसान हुए, छोटे और मध्यम आपके मझोले उद्योग हुए, शिल्पकार हुए, इसके बाद कारीगर हुए, इनको डेप्ट रिलीफ दी जानी चाहिए, यानी इनको जो कर्ज लिए हैं उस पर बैंकों को राहत प्रदान की जानी चाहिए बैंकों द्वारा, और साथ ही इनको कर्ज भी और उपलब्ध होना चाहिए। और जो प्रोग्राम चल रहे हैं सरकार के, उन प्रोग्रामों को नए सिरे से शुरू किया जाना चाहिए। तो कहा गया डेप्ट रिलीफ एंड रिस्ट्रक्चर प्रोग्राम लाने की ज़रूरत है विकासशील देशों को। अगला क्या बताया गया, international developing country डेप्ट अथॉरिटी, जितने भी डेवलपिंग कंट्री हैं उन सबको मिल करके एक इंटरनेशनल डेवलपिंग कंट्री डेप्ट अथॉरिटी का गठन किया जाना चाहिए, ताकि विकासशील देशों की समस्याएं लगभग एक जैसी होती हैं तो उनमें जो डेप्ट की समस्या है उसको हैंड ओवर किया जा सके, यानी उससे निपटा जा सके। अगर ये तीन कदम आपके विकासशील देशों के द्वारा उठाए जाते हैं तो वो अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूत कर सकते हैं और कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रभाव से स्वयं को बचा सकते हैं, यानी प्रभाव कम कर सकते हैं। अगला अंकटाड के बारे में जान लेते हैं। तो ये क्या है, United Nations Conference on Trade and Development, इसकी फुल फॉर्म है।
ध्यान समझिएगा, इसकी फुल फॉर्म क्या है? यूनाइटेड नेशंस, सी से conference on trade and development इसकी फुल फॉर्म है। इसका परमानेंट या एक प्रकार का परमानेंट इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन या बॉडी है, ये अस्थाई अंतर सरकारी निकाय है। स्थापना 1964, 1964 में इसकी स्थापना हुई और या यूएन सचिवालय, यूएन सेक्रेटरी का एक भाग है, तो यूएन सेक्रेटरी से अलग नहीं बल्कि उसी का पार्ट है। और यह सतत विकास लक्ष्य जो 2030 तक कितने सतत विकास गोल रखे गए, तो सतत विकास गोल 2030 तक रख यानी प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया। उन्हीं की दिशा में जो प्रगति क्या हुई, प्रोग्रेस क्या हुई, उसका मेजरमेंट, उसका आकलन भी करता है। अंकटाड के द्वारा अन्य रिपोर्ट निकाली जाती है। अभी जो रिपोर्ट हमने चर्चा किया इसको किस नाम से जाना गया, तो ट्रेड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट के नाम से, तो दिमाग में बिल्कुल बैठ जाना चाहिए, व्यापार वाली रिपोर्ट है। ट्रेड एंड डेवलपमेंट और विकास की है, तो व्यापार और विकास वाली रिपोर्ट कौन निकालता है? अंकटाड निकालता है। दोनों बाबा वाले, व्यापार and Vikas, trade and development report UNCTAD के द्वारा निकाली जाती। अन्य वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट यानी कहाँ कितना निवेश होगा, एफडीआई कौन पैसा लगाएगा, पूंजीपति या व्यक्ति, एफडीआई या एफपीआई या एफ डबल आई के रूप में पैसा कितना आएगा, उसके संबंध में भी ये रिपोर्ट निकालता है। उसी को क्या कहा जाता है, उसी रिपोर्ट को world trade world investment report के नाम से जाना जाता है। तो इसी के द्वारा कौन सी रिपोर्ट और निकाली जाती, तो एक पहली हमने रिपोर्ट बताई थी व्यापार और विकास वाली ट्रेड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट, और दूसरी इस कौन ये चार रिपोर्टें निकालता, चारों आपको बिल्कुल रटी होनी चाहिए। कैसे, तो पहला आपका बताइए व्यापार एवं विकास, तो तुरंत इंग्लिश वाला गया, यानी ट्रेड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट है, बाबा वाले हैं, वाह वाह वाले हैं, यानी कौन, व्यापार हुआ विकास। दूसरी कौन है, विश्व निवेश रिपोर्ट, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, निवेश कहाँ कितना आया, कितना गया किस देश में, तो वो भी आपकी रिपोर्ट कौन तैयार करता, अंकटाड के द्वारा तैयार किया जाता। तो दूसरी रिपोर्ट हो गई world investment report, world investment report. और तीसरी इनकी रिपोर्ट कौन हो गई, टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन से, तो टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन रिपोर्ट यानी इसी को IT बोलते हैं, या T I T I R आप ऐसे याद कर सकते हो, टी आई आर अंकटाड के द्वारा, अंकटाड के द्वारा टी आई आर रिपोर्ट भी निकाली जाती है, अंकटाड टी उसमें भी आ रहा, तो आप आ, कुछ आ, प्लस माइनस करके याद कर सकते हो, यानी T I R, I R international relation आप जानते ही हो, तो टी आगे लगा दो ये आपका, तो इसी को टी आई आर से याद कर सकते हो। टी आई आर का मतलब टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन रिपोर्ट, यही निकालता अंकटाड, टी आर रहा तो टी वाली एक रिपोर्ट तो इसमें होगी। अगला आपका क्या, अंकटाड डी अंत में आया है, यानी अंकटाड ऐसे लिखिए तो एक टी आया तो टी वाली आपको T I R I R अंत में लगाना है। तो हमने कहा हमने कहा, क्या कहा कि इसमें देखो बहुत आसान रिपोर्ट है। तो पहला ये अंकटाड लिखिए, कौन कौन अंकटाड आपका रिपोर्ट निकालता है, तो हम यूनाइटेड नेशन से यही है। तो पहला हमने कहा बा वाली है, तो आपका कौन हो गए, विकास एंड व्यापार एवं विकास report, world trade and development report पहली इसकी हो गया अंकटाड की। दूसरी हमने कहा यहाँ आपका क्या आया है, यहाँ आपका टी आया है, तो टी से आपका एक रिपोर्ट है, टी से शुरू ही है, तो टी वाली कौन हो गई, टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन रिपोर्ट हो गई। I R आगे लगा देना इंटरनेशनल रिलेशन वाला, लेकिन समझना यहाँ क्या है, यानी आपको T I R, T I R, तो इससे आप कभी भूलोगे नहीं। तो ये कौन होगा, टेक्नोलॉजी, और I R का मतलब यहाँ फुल फॉर्म क्या है, इनोवेशन रिपोर्ट। तो आपकी इसकी फुल फॉर्म टी I R की क्या हो गई, तो ये अंकटाड के साथ टी आर आ, तो ये रिपोर्ट ये भी निकालता, टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन रिपोर्ट निकालता। और यहाँ देखो अंतिम अच्छा डी है, तो डी से भी एक रिपोर्ट निकालता, कौन है, digital economy report, digital economy report. तो दो नाम आपके अंकटाड से ही याद हो गए, और एक आपका हो गया व्यापार एवं विकास वाली, तो ट्रेड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट, और एक आपका हो गया यानी निवेश वाली, इन्वेस्टमेंट वाली। तो यहाँ निवेश से आपका यन से ये अच्छा ले सकते हो, तो यन का मतलब क्या हुआ, निवेश हो गया, तो इंग्लिश में इसको इन्वेस्टमेंट बोलते। तो तीन रिपोर्ट तो इसी नामे से पता हो गई, कौन आपका वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट निवेश report, technology and innovation report, और डी से आपका हो गया डिजिटल इकोनॉमी रिपोर्ट। तो तीन रिपोर्ट यहाँ से याद हो गई, और चौथी रिपोर्ट व्यापार एवं विकास रिपोर्ट आपको बताए, तो इसी नाम में छपा यानी सब कुछ छिपा है अंकटाड। तो अब जब भी आपका पूछा जाए अंकटाड कौन कौन रिपोर्ट निकालता, तो तुरंत आपका ध्यान गया, अच्छा अंकटाड व्यापार एवं विकास रिपोर्ट निकालता है, तो आपका कौन, आपका तुरंत दिमाग जाएगा ट्रेड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट निकालता है। दूसरा आपका कौन जाएगा, तो दूसरा आपका ये तीन अक्षर है, निवेश रिपोर्ट, वर्ल्ड निवेश रिपोर्ट ये निकालता है। दूसरा आपका कौन, T technology and innovation report निकालता है, और उसके बाद डी गया तो डिजिटल इकोनॉमी रिपोर्ट ये अंकटाड के द्वारा निकाली जाती है। अब आप कभी भूलना नहीं है, इतना जान लीजिए। इस तरीके से आप उसी में बना के कुछ कोड याद करोगे तो नहीं भूलोगे। अलग से ट्रिक में दिक्कत होती, लेकिन ऐसे आपको कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। आगे आ जाते हैं। अब आरबीआई के द्वारा बहुत सारे कदम उठाए जा रहे हैं, इसी के तहत एक आपका इसके आरबीआई के द्वारा कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हुए एक ऑपरेशन लॉन्च किया गया। इसी को क्या नाम दिया गया, ऑपरेशन ट्विस्ट। ऑपरेशन ट्विस्ट किसके द्वारा? पहला क्वेश्चन यही पूछेगा कि हाल ही में ऑपरेशन ट्विस्ट लॉन्च किया गया, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? आरबीआई के द्वारा लॉन्च किया गया। और पहली बार इसे कब लॉन्च किया गया था? तो पहली बार इसकी शुरुआत 1961, 1961 में पंडित जवाहरलाल नेहरू के प्रधानमंत्रित्व के काल में हुई थी। अब भैया जान लेते हैं कि ये ऑपरेशन ट्विस्ट है क्या।
तो इसमें सरकार के द्वारा जो ए ओ एम ओ होती हैं, ओपन मार्केट ऑपरेशन, यहाँ से क्वेश्चन I S में पूछा जा चुका है। ओपन मार्केट ऑपरेशन आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जरूर देखिए तो बहुत सारा डिस्कस किया हुआ आपको मिलता जाएगा। आप ऐसे विश्वास बनाए रखिए और ये डिस्कशन लगभग आपका जब तक एग्जाम आपका IAS PCS वाला होने वाला है तब तक आप करंट सुनते रहिए। यकीन मानिए आपका लगभग 80% से ज़्यादा क्वेश्चन करंट के आपके यहीं से मिलने वाले हैं, तब आपको विश्वास और हो जाएगा। आप विश्वास बनाए रखिए और जो लोग पीछे आ, क्लास हमारी कर चुके हैं क्लास ऑफलाइन, उनको बिल्कुल विश्वास पहले से है और नए लोग जो हैं वो विश्वास बनाए रखें। अगला तो ये जो ओ एम ओ है, पहली बार 1961 में इसे शुरू किया गया था। ओ एम ओ की फुल फॉर्म होती है ओपन मार्केट ऑपरेशन। अब प्रश्न बात ये आई कि O M O open market operation होता क्या, तो गवर्नमेंट का क्रय विक्रय करने वाली बाजार को ही ओ एम ओ या ओपन मार्केट ऑपरेशन के नाम से जाना जाता है। तो ऑपरेशन ट्विस्ट में होता क्या, सरकार जो सिक्योरिटी सिक्योरिटीज गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती है उनका आरबीआई के द्वारा क्रय विक्रय किया जाता है। तो ऑपरेशन ट्विस्ट के अंतर्गत क्या किया जाता, सरकार के द्वारा सरकार के द्वारा जारी की गई सरकारी प्रतिभूतियों या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का जो अल्पकालिक के स्तर पे, ध्यान समझिएगा, अल्पकालिक स्तर पर, अल्पकालिक स्तर पर आरबीआई के द्वारा जब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को बेचा जाता है और उससे जो पैसा अर्निंग होती है, आमदनी होती है, वही पैसा लगा करके फिर लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म दीर्घकालीन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को खरीदा जाता है, तो उसी प्रक्रिया को ऑपरेशन ट्विस्ट के नाम से जाना जाता है। अब आपको क्लियर हो गया होगा ऑपरेशन ट्विस्ट क्या है। अल्पकालीन का मतलब हुआ एक साल से कम के लिए और दीर्घकालीन का मतलब हुआ एक साल से ज़्यादा के लिए। तो अल्पकालीन सिक्योरिटी आम जनता में बेच दिया जाए, सरकार की यहाँ आरबीआई बेचेगी, और गवर्नमेंट की जो दीर्घकालीन सिक्योरिटीज हैं, जो अल्पकालीन सिक्योरिटी बेचने के बाद जो पैसा आरबीआई के पास आया वो पैसा अपने पास ना रखे, बल्कि उस पैसे से वो जो दीर्घकालीन सिक्योरिटीज हैं उनको खरीद ले, तो उसी को ऑपरेशन ट्विस्ट के नाम से जाना जाता है, ऑपरेशन ट्विस्ट के नाम से जाना जाता है। तो अब इसमें बॉन्ड यील्ड एक इसी के संदर्भ में चर्चा में शब्द था, इसी को क्या कहा जाता, बॉन्ड यील्ड कहा जाता। यील्ड क्या होता है, जो बॉन्ड खरीदने पर आपको रिटर्न मिलता है, रिटर्न का मतलब हुआ उसके बदले में जो पैसा मिलता है तो उसी को यील्ड कहा जाता है। तो उसी जो रिटर्न आपको मिले वही यील्ड कहलाता। तो ध्यान से समझिएगा, अगर, अगर बॉन्ड का प्राइस ज़्यादा हुआ, मान लो एक बॉन्ड आपका दस रुपये का है, ठीक, तो बॉन्ड दस रुपये का है उस पर, तो बॉन्ड दस रुपये का है और ये बिका आपका ग्यारह रुपये, तो आपका फायदा कितने का हुआ, एक रुपये का। लेकिन ये बांड आठ रुपये का था, लेकिन बिका कितने का, बारह रुपये का, तो फायदा कितने का हुआ, चार रुपये का। तो यानी यील्ड जिस किसमें ज़्यादा हुआ, अगर बांड का प्राइस कम हुआ तो यील्ड, देखो ये बांड का प्राइस कम था तो यील्ड ज़्यादा हुआ, यहाँ चार रुपये का जो ये अंतर आया यही यील्ड है। और यहाँ पर आपका क्या हुआ, बांड का प्राइस दस का था, बिका ग्यारह का, तो यील्ड एक रुपये का हुआ। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ अगर बांड प्राइस ज़्यादा हुआ तो यील्ड रिटर्न क्या होगा, कम होगा। अगर बांड प्राइस कम हुआ तो इस पे होने वाला यील्ड या रिटर्न क्या मिलेगा, आपको ज़्यादा मिलेगा। तो इससे क्वेश्चन आपके आईएएस और आपका पीसीएस दोनों में पूछे जा सकते हैं इस कॉन्सेप्ट से। तो आपका ये आपको अब समझ में आ गया होगा ऑपरेशन ट्विस्ट और आपका बांड यील्ड की संकल्पना। आगे देख लेते हैं, इस समय साइबर क्राइम बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा, उसी के संबंध में जो कुछ टर्मोलॉजी आई है तो एक दो टर्मोलॉजी हम रोज डिस्कस करते रहेंगे। तो आज जो करने वाले हैं उसी को क्या कहा जाता, डीप न्यूड के नाम से जाना जाता। तो आज जो आपको टर्मोलॉजी हम डिस्कस करने वाले हैं वो किसके बारे में, डीप न्यूड के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो हम समझते हैं डीप न्यूड क्या है। तो न्यूड माने नंगापन होता है। तो नंगापन का मतलब क्या हुआ, जब कंप्यूटर की सहायता से बनाई गई नग्न तस्वीरों एवं वीडियो को, जो आपका कंप्यूटर की सहायता से नग्न तस्वीरें एवं वीडियो बनाए जाते हैं उसी को डीप न्यूड कहा जाता। कंप्यूटर की सहायता से बनाई गई नग्न तस्वीरें तथा वीडियो ही क्या कहलाते हैं, डीप न्यूड कहलाते हैं। और इसमें किसका प्रयोग किया जाता है, एआई। तो एआई आपके प्री मेंस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। Artificial intelligence, artificial intelligence algorithm का प्रयोग इसमें किया जाता और उसी के माध्यम से यानी एनिमेशन का प्रयोग करते हुए क्या किया जाता है, यानी नग्न वीडियो व फोटो पिक्चर बनाए जाते हैं। इसके लिए बहुत सारे आपके ऐप भी हैं, तो फेक ऐप ऐसे करके जो उन ऐपों से आप कृपया बचिए, उनसे दूर रहिए। तो ये काफ़ी प्रचलन इस समय आपका साइबर क्राइम का हो रहा है। अगला आपका क्या है, एक आपका इसी के संदर्भ में शब्द यूज होता है फिशिंग। फिशिंग ये, ये आपका अगला शब्द जो यूज होता है आपका फिशिंग होता। तो ये आपका प्रीलिम्स में क्वेश्चन आपका फिशिंग से पूछा जा सकता। आप मछली वाला फिश मत समझ लीजिएगा, ये फिशिंग है क्या, जब लोगों को मोबाइल संदेश या ईमेल के माध्यम से अवैध तरीके से मोबाइल संदेश भेजा जाता है, ईमेल भेजा जाता है और उसमें ऐसा लगता है कि उसकी कोई अथराइज्ड एजेंसी से आया है, लेकिन वो अब उसमें पहचान को छिपा के रखा जाता और उस व्यक्ति विशेष के जिसके पास से भेजा जा रहा है, मान लो व्यक्ति ए के पास कोई ईमेल या मैसेज भेजा जा रहा है, उसको लगता है कि कभी पता चलेगा बैंक से के फॉर्मेट में आ जाएगा, कभी किसी फॉर्मेट में आ जाएगा, लेकिन वो व्यक्ति समझेगा कि बैंक से हमारी ये आपकी जानकारी मांगी जा रही, लेकिन कृपया ऐसी आपकी सूचनाओं को बहुत सतर्क रहिए। तो इसी प्रकार क्या किया जाता है, जो हैकर्स होते हैं वो हैकर्स के द्वारा यानी लोगों को मोबाइल संदेश या ईमेल के माध्यम से उनकी गोपनीय जानकारी प्राप्त करने या चुराने का प्रयास किया जाता है, हैक करने का प्रयास किया जाता, उसी प्रोसेस को फिशिंग के नाम से जाना जाता है, फिशिंग के नाम से जाना जाता। तो इससे हमेशा दूर रहें। जब भी आपका कोई ऐसा कॉल आता है या मैसेज आता है तो बगैर सोचे समझे उसमें कोई भी अपनी जानकारी शेयर करने की कोशिश ना करें। अगला देखिए, ये आपका करंट में था कि आपका बिटाल, बिटाल ये आपका करंट में था, तो बिटाल ये किसका है? नासा का है। ध्यान समझिए, ध्यान से समझिएगा, नासा अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। अमेरिका की स्पेस एजेंसी का नाम क्या है? नासा है। तो बिटाल की फुल फॉर्म क्या है? तो ये वेंटिलेटर इंटरवेंशन, वी से क्या होगा वेंटिलेटर, आई से इंटरवेंशन, टी से टेक्नोलॉजी, ए से एक्सेसिबल और एल से आपका हो गया लोकली। यानी कोरोना वायरस जो शुरुआती स्टेज में है उनको वेंटिलेटर इस बिटाल के माध्यम से उपचार किया जा सकता है। तो ये सस्ती है, आसानी से पहुँच है, एक्सेसिबल है, लोकली स्तर पे अवेलेबल है। तो इसी को नासा की एक आपका जेट प्रोपल्सन लैब है जो कि सदर्न कैलिफोर्निया में है, उसके द्वारा इसका विकास किया गया। जेट प्रोपल्सन लैब के द्वारा बिटाल का विकास किया गया जो कि नासा की एक क्या है, सदर्न कैलिफोर्निया में स्थित लैब है। इसी को ventilator intervention technology accessible locally के नाम से जाना जाता है। अगला कुछ चीज़ें और जान लेते हैं। अभी सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन बनाए रखने के लिए एक व्यक्ति हैं जिनका नाम क्या है, प्रवीण कुमार दास। तो प्रवीण कुमार दास के द्वारा, प्रवीण कुमार दास के द्वारा सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रहे। एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट हैं जो कि लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी कहाँ है, पंजाब में है। तो लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी पंजाब के एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट प्रवीण कुमार दास के द्वारा एक मोबाइल ऐप विकसित किया गया, उसी को कवच मोबाइल ऐप के नाम से जाना जाता है। इस ऐप के माध्यम से अगर कोई सोशल डिस्टेंसिंग अर्थात एक मीटर की दूरी को यानी क्या करता, ब्रेक करने की कोशिश करता है, तो ये तुरंत आपका आपको सतर्क कर देगा कि आप कृपया सावधान हो जाइए, आप एक एक मीटर से कम दूरी के उसमें आ चुके हैं। तो ये आपका विकसित किया प्रवीण कुमार दास के द्वारा। अगला देखिएगा, आईआईटी दिल्ली के द्वारा यानी एक और डैशबोर्ड विकसित किया गया है, इसी को प्राकृत के नाम से जाना जाता। किस नाम से जाना जाता? इसी को प्राकृति प्राकृतिक के नाम से जाना जाता है, तो इसकी हम बात कर लेते हैं। तो इस प्राकृत डैशबोर्ड पहला क्वेश्चन यही किसने विकसित किया? आईआईटी दिल्ली के द्वारा विकसित किया गया, आईआईटी दिल्ली के द्वारा विकसित किया गया। इसके माध्यम से हर राज्य, हर जिले में और एग्जैक्ट टाइम में कोरोना संक्रमण के कितने लोग हैं, ज़्यादा हुए, कम हुए इत्यादि के बारे में एग्जैक्ट रेट का भारत में कोरोना कोविड नाइन्टीन के फैलने की दर को इसके माध्यम से जाना जा सकता है। तो ये आपका प्राकृत का फुल फॉर्म क्या है? तो प्राकृतिक की फुल फॉर्म है पी से आपका प्रिडिक्शन एंड ए से आपका क्या हो गया, असेसमेंट हो गया, आप सी से आपका कोरोना, आई से आपका इन्फेक्शन एंड टी से आपका ट्रांसमिशन और अंत में आई से इन इंडिया। फुल फॉर्म की क्या है? प्राकृत की फुल फॉर्म है prediction and assessment of corona infection and transmission in India और इसको विकसित किया आईआईटी दिल्ली के द्वारा इसका विकास किया गया है, जो हर राज्य हर जिला में कितने कोरोना पॉजिटिव या संक्रमण के केस आए हैं, एग्जैक्ट नंबर एग्जैक्ट रेट के साथ ये हर समय उपलब्ध कराता है। अगला जो चर्चा में था ये बिरुंगा नेशनल पार्क आपका चर्चा में था। तो बिरुंगा, बिरुंगा नेशनल पार्क क्यों चर्चा में था? क्योंकि इसमें सत्रह लोग मारे गए, जिनमें से बारह फॉरेस्ट रेंजर्स के लोग भी शामिल हैं, जो वहीं आपका जानवरों का देखभाल करते थे, तो यानी आप एनिमल्स का। तो ये चर्चा में तो आपके एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, जब कोई बाहर का नेशनल पार्क या इस प्रकार का बहुत हाईलाइट होता तो केवल देश पूछता, बहुत उसमें कौन सी प्रजातियां पाई जाती वो अंदर घुस करके क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछा जाता। एक जनरल अवेयरनेस के बारे में आपसे पूछा जाता तो पूछा जा सकता है एग्जाम में बिरुंगा नेशनल पार्क कहाँ है, तो ये आपका अफ्रीका महाद्वीप में एक देश है जो विषुवत रेखा पर स्थित है, उसी को डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के नाम से जाना जाता। और यही कांगो में एक रिवर भी बहती है, इसी को कांगो या इसी को जायरे नदी के नाम से जाना जाता। और ये जायरे नदी विषुवत रेखा को दो बार कट करती है। अब आप लोग आ, दो क्वेश्चन का कमेंट में लिखिएगा जवाब। एक आपका मकर रेखा को दो बार कौन काटती है, वो दक्षिण अफ्रीका की है एक नदी, और एक आपका कर्क रेखा को दो बार कौन काटती है, वो भारत की नदी है। तो इसको आप, आप कमेंट में लिखिएगा। यहाँ आपके ज्योग्राफी के दो फैक्ट आपको बता दिए। तो पूछा जा सकता है बिरुंगा नेशनल पार्क कहाँ है, तो Virunga national park Democratic Republic of Congo या इसी को जायरे कहा जाता, जायरे में है। अगला चर्चा में था बीआरओ के द्वारा, इसी की फुल फॉर्म क्या है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, काफ़ी चर्चा में बना हुआ है। तो बीआरओ के द्वारा कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के बावजूद भी तीन सप्ताह पहले ही रोहतांग दर्रे को खोल दिया ताकि किसानों का जो रास्ता बंद हो गया था, फसलों की कटाई बाधित हो रही थी, उसको आसानी से यानी वो अपनी दैनिक गतिविधियों या क्रियाओं को संपन्न कर सके। तो यहाँ बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की बात आई है, उसको बाद में चर्चा करेंगे। पहले रोहतांग दर्रा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। रोहतांग दर्रा कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है और हिमाचल प्रदेश के दो जिले हैं, इसी को लाहौल स्पीति जिलों के नाम से जाना जाता है। तो लाहौल स्पीति जिलों को आ, को भारत के शेष बाकी हिस्सों से जोड़ने का काम कौन करता? रोहतांग दर्रे के द्वारा किया जाता है। अगर हिमाचल प्रदेश की बात आई है तो ये आपका है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में दर्रों की बात करें तो सबसे ऊपर ये बारालाचा दर्रा है। बारालाचा के बाद आपका इसी के बाद आपका ये शिपकिला दर्रा है और शिपकिला के बाद इधर वाला अंदर की तरफ जो बनाए ये रोहतांग दर्रा है। तो तीन दर्रे आपके हिमाचल प्रदेश के आपको पता होना चाहिए। बहुत बार एग्जाम में पूछे गए बारालाचा दर्रा कहाँ है, तो बारालाचा शिपकिला, बारालाचा शिपकिला और तीसरा रोहतांग, ये तीन दर्रे आपके कहाँ हैं? तीनों दर्रे आपके हिमाचल प्रदेश में स्थित है, हिमाचल प्रदेश में स्थित हैं। तो आपके तीन राज्यों के आपके दर्रे आपको बता चुके हैं। अरुणाचल प्रदेश के आपके दर्रे याद करने की ट्रिक आपको बताया था पिछले वीडियो में, तो इसीलिए कहते हैं प्रत्येक वीडियो देखा करिए। उसको बताया था कि साले बीबी तेरी याद तीन पल करती है, तो हमने कहा था वहाँ साले से सेला, बी से आपका बुमला, फिर अगले से बोमडिला और तेरी ते से टुंगा, उसके बाद आपका या से यांग्याप और दा से आपका तीन है, दिहांग दर्रा, दिफर दर्रा, दिफू दर्रा, तो तीन पल, पा से आपका पामसाऊ दर्रा और उसके बाद आपका आ, याद करती है और करती से आपका हो गया कुम कुम जांग दर्रा। इतने दर्रे कहाँ हैं? अरुणाचल प्रदेश में स्थित हैं। तो इसके बाहर आपका अरुणाचल प्रदेश के कोई दर्रा नहीं पूछा जाएगा। फिर हमने कहा था सिक्किम के आपके दो दर्रे इंपॉर्टेंट है, उसका बताए थे नाजा नाजा, सांप का आपका वैज्ञानिक नाम से याद रखिए, तो नाजा नाजा ना से आपका नाथुला हो गया, तो टॉप मोस्ट सबसे ऊपर स्थित है, उसी के नीचे आपका जेलेपला, जा से आपका नाजा, जा से आपका जेलेपला हो गया, ये सिक्किम में स्थित है। तो ये आपको रिवाइज करवा दिया अरुणाचल प्रदेश के दर्रे सिक्किम के। अभी हमने बता दिया आपके दर्रे कहाँ के, हिमाचल प्रदेश के। कौन कौन हिमाचल प्रदेश के दर्रे इंपॉर्टेंट हैं तो कई, लेकिन तीन आपको इंपॉर्टेंट ध्यान रखना। एक आपका हो गया सबसे ऊपर आपका कौन, बारालाचा दर्रा, बारालाचा के नीचे शिवकिला और शिवकिला के नीचे और आओगे तो बगल साइड में आपका लेफ्ट साइड तो आपका कौन दर्रा मिल जाएगा, रोहतांग दर्रा मिल जाएगा। ये आपके हिमाचल प्रदेश में। अब दो राज्य इधर बसते हैं, जम्मू कश्मीर और आपका उत्तराखंड, इनका भी नंबर लगने वाला, इनके भी दर्रे आपको बिल्कुल जबान पे रटे होंगे। फिर आपका साउथ के बचेंगे, साउथ के भी आपको बता देंगे जल्द ही, बस इंतजार करते रहिए। अभी उत्तराखंड का जो एजुकेशन उत्तराखंड एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उसके द्वारा एक ऐप, मोबाइल ऐप विकसित किया गया। इसी को संपर्क दीदी का नाम दिया गया, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चलते जो ये जो उत्तराखंड के बच्चे हैं वो आपका लेक्चर लेने में यानी क्या हो रहे थे, यानी बाधित हो रहे थे, तो इसी को क्या किया गया, एनिमेटेड जो लेक्चर्स हैं वो आपके स्टूडेंट तक उपलब्ध होते रहें वर्चुअल लेसन्स के प्रदान करने के लिए। तो वर्चुअल लेसन्स का मतलब हुआ यही एनिमेटेड लेक्चर्स जो आपका क्या किया जाएगा, संपर्क दीदी मोबाइल ऐप के माध्यम से इनको इन तक पहुंचाया जाएगा। और आज लास्ट आज डिस्कशन का है मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा, ध्यान समझिएगा, मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा क्या किया गया, एक अभियान शुरू किया गया विश्व पुस्तक दिवस के अवसर पर। इसी को क्या नाम दिया गया, इसी को hashtag my book my friend नामक कैंपेन शुरू किया गया विश्व पुस्तक दिवस के अवसर पर, ताकि अब इस समय किसका समय कोविड नाइन्टीन है, हम सभी लोग अपने घरों में बंद हैं, तो हमारे पास जो भी साहित्यिक या अन्य जो पुस्तकें हैं उनका अध्ययन और अध्यापन करें। इसी को प्रमोट करने के लिए, इसी को बढ़ावा देने के लिए hashtag my book my friend यानी पुस्तकें ही मेरी मित्र हैं नामक कैंपेन भी मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। इसी के साथ आज का डिस्कशन समाप्त होता है। Thank you, thank you very much.